नमस्कार में उप्रिया बिहारी नियूज में आपका स्वागत है खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर बिहार के फाक्टरियों में काम करने वाले प्रवासी कामगरों को नितीश सरकार देगी विशेश सुवधा बिहार में अब दराने लगे हैं कोरोना के मामले इडी ने इसमहिला IPS और उनके पती की संपती को किया जब अब फिलिस के चक्र से नहीं बद सकेंगे शातिर समान सुधार के लिए आज मुजफर पुर पहुँचे सीम नितीश अब चले बढ़ते हैं बिहार की उश्याम तक की बड़ी ख़वरों की और वस्तार से बिहार में अब डराने लगे हैं कोरोना के मामले बिहार में कोरोना के मामलों में बड़ा उच्छाल देखने को मिल रहा है हर दिन के साथ बिहार में आने वाले दैनिकम मामलों में व्रधी होती जा रही है स्वास्तिवभाग की तरफ से मिली जुहानकारी के नुसार बिहार में बिते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 47 मामलों की पुष्टी हुई है जिसके बाद बिहार में आक्टिव मरीजों की संख्या 105 पर पहुँच गई है इसके साथ ही अगर हम प्रभाविजिलों की बात करें तो औरंगाबाद में 4, बेगुसराय में 1, भागलपूर में 1, गया में 17, जुहानाबाद में 1, किशन गंच में 2, मधुबनी में 1, मुंगेर में 3, नवादा में 2, पटना में 10, पुर्निया में 1, रोहतास में 1, में 1, सीता मढ़ी में 1, वैशाली में 1, मामले के पुष्टी हुई है, इसके अलावा किसी भी जुले में एक भी मरीज की पुष्टी नहीं हुई है, इसके साथ ही वीते दन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर, 1,73,962 सेंपल की जाच की गई, वहें इस दौरान 7 मरीज ठी श्रमसंसाधन विभाग अंतर राज्य की है, प्रवासी कामगरों के लिए कई सुभधाय उपलब्ध करवाने जा रहा है, प्रवासी कामगरों की सुरक्षा, स्वास्त की जिम्मधारी और अब फैक्टरी के मालिक उठाने वाले हैं, विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार अगर फैक्टरियों के मालिक तो उस्टे राजु की कामगरों को अपनी फैक्टरी में रखेंगे तो उन्हें उस ट्रमिक को ट्रेन, बस या किसी अने यात्री परिवहन माध्यम से, रोजकार स्थान से, ग्रेह राजु में उनके निवास्थान तक आने जाने की या खंटे के दौरान कई हिस्सों में बारिश हुई जिसके चलते तापमान में गिरावर दर्शी गई है आज भी सिवान गुपाल गंज पुर्वी चुमपारन शिभर सीता मड़ी सहित कई जिलों में हलकी से मध्यम बारिश की संभावना जुताई गई है मौसम विभाग के अनुसार अगले एक से दो दुनों तक बिहार में मौसम की ऐसी ही स्थिती बनी रहेगी पटना मौसम विभाग की माने तो आज राज़ के एक या दो हिस्से में कोहरा चाय रहने के आसार जुताई गये थे वह आज और कल प्रदेश में शीत लहर चलने की सं बिहार के ITI कॉलेजों में Center of Excellence का होगा निर्मान बिहार में ITI कॉलेजी को उन्नत बनाने के लिए बिहार सरकार अपने काम में जुट गई है जिसके तहती अब श्रम संसाधन विभाग ने नई पहल के शरवात की है बिहार के श्रम मंतरी जिवेश मिश्रा की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Tata Technology की मदद से सभी ITI कॉलेज में Center of Excellence बनाये जाएगा इसके लिए कुल साथ ITI कॉलेज को प्रथम फेज में लिया जाएगा इस योजना पर 5436.22 करोर रुपे की राशी खर्च होगी इससे युवाव का कोशल विकास होगा आपकी जानकारी के लिए को बता दे कि 10,000 स्कॉर फीट में यह Center बनेगा ताता कंपनी इस योजना पर को लठासी प्रतिशतराशी खर्च करेगी बिहार में शुरू हो गई है कोरोना की तीसरी लहे बिहार में कोरोना के मामलों में लगातार बढ़ोतरी देखी जा रही है मंगलवार को स्वास्ते व इस दौरान बोलते वे सीम नितीश कुमार ने ये भी कहा कि कोरोना की पहली और दूसरी लहर से लड़ने में डॉक्टरों का योगदान सरहनी है रहा कोरोना से मुक्ति दिलाने में जो डॉक्टर की भूमिका है इसके लिए आपका अभिनंदन करता हो बिहार की कलात्मक्ता का मुरीद हुआ गुजरात कलात्मक्ता के शेत्र में मधुबनी चितरकला वेश्विक पटल पर बिहार की पहचान चिन्ह बन चुकी है सिर्फ यही नहीं बिहार एक ऐसा नाम जिसकी सभिता संस्कृति और कलात्मक्ता का स्वर्निम इतिहास रहा है ऐसे में अब बिहार ने अपने नाम एक और किर्तिमा अंदर्ज कर लिया है जिसके तहर तब मधुबनी चितरकला से गुजरात भी बिहार का मुरीद हो गया यही कारण है कि मधुबनी चितरकला से गुजरात की दिवारे भी सज रही है गुजरात के कोसंबा रेलबे स्टेशन को मधुबनी चितरक प्रति से परचुत कराना है। प्रति से परचुत कराना है। पहले बाट सचे फिर स्टी एटी अभेर्थियों ने विरोध किया। उसके बाद बेते दिन बिहार के क्रिशी कॉलेज के चात्रों ने विरोज शुरू किया। वीर कुमर क्रिशी कॉलेज में मंगलवार को 2019, 2020 और 2021 के चात्र चात्राओं ने प्रिफेसर के अंशन को देखते हुए परिक्षा नहीं देने का अंदर नहीं लिया है। ये परिक्षा 3 जनवरी से 15 जनवरी तक देर धारित है। इस बावत BPSC ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है जिसके तहट ही 67 बार पदों की संख्या बढ़ाई गई है। इस सिती देखने को मिलती है क्योंकि पलीस भले ही अपराधियों पर तरह तरह से स्ट्रिकन जाकसने का काम करती आई हो लेकिन अपराधियों भी दिन बदिन और ज्यादा हाई टेक होते जा रहे हैं। अब इन अपराधियों को पकड़ने के लिए और इनकी पहचान करने में बिहार पुलीस और ज्यादा एडवांस होने वाली है। अब बिहार पुलीस को शातर अपराधियों की पहचान और इतिहास के लिए ज्यादा परिशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। अब इनकी एजनसीज ले रही हैं क्लीन चिट। अधिसंख एजनसीज अभी काली सुची से बाहर निकलने की लगतार कोशिश कर रही है। इसको लेकर बिहार के मुख्यस्ता चिट्र पुराधि शर ने आदेश जाली किया है। प्रसार और ने साल 2022 की पुर्वसंद्या और प्रथम दिन को होने वाले आयोजन और सारवजनिक्स थलो पर भीड एकतरत होने की संभावना की मदरजर पार्क और उदियान के बंदर रखने का निर्ने लिया गया है। समाद सुधार के लिए आज मुजफर पर पहुंचे सीम नितीश बिहार के विभिन जिलों में समाद सुधार अभियान के तहत सीम नितीश लगातार दौरा कर रहे हैं इसी कड़ी में आज सीम नितीश अपने इस अभियान के तहत मुजफर पर पहुंचे जहां कारिक्रम का समीक्षा बैठकी गई आपको बता दे कि सीम की कारिक्रम को लेकर शहर के कई ट्राफिक रूट को भी बदल दिया गया था जिस रूट से सीम को आना है उस रूट में कड़ी सुरक्षा के साथ साथ अभी प्रकार के बाहनों की आवजाही पर रोक लगा दी गई थी जो आज चुके हैं कि सरकार उनहीं के दम पर चल रही है दूसरे तरफ भाजपा ने मांजी के दावो पर सवाल उठा दिया है भाजपा नेता और मंत्री निरत सिंग बब्रू ने मांजी को राम ना जपने की सरह दी है जिसके बाद ही एंडिये के बीच पर मचेग हमासान को लेकर राजप ने बड़ा दावा किया है जिसके धैत राजप प्रवक्ता उम्रितुन जेतिवारी ने साफ कहाई कि एंडिये में मांजी जी का लगातार अपमान हो रहा है पिश्रे कुछ समय से मांजी जी का जो रवया है जो बयान आ रहे हैं वो नए साल में कुछ कुल जरूर इंडिये सरकार को यह भारी पड़ेगा मांजी के बल पर सरकार है और उन्हीं को आख दिखाई जा रही है सेंचुरियन में सेंचुरी लगा कर पंत ने तोड़ा धोनी का बड़ा रिकॉर्ड भारत बनाम दक्षिन आफरिका के बीच पहला तेस्ट मकाबला खेला जा रहा ह जहां फिलाल भारतिये टीम मजबूत सिती में दिख रही है इतना ही नहीं जुदारान भारतिये टीम की कई खिराडियों ने अपने नाम अनुखा रिकॉर्ड भी तरच किया है जिसके तहती भारतिये विकेट कीपर रिश्वा पंत ने अपने 26 वे टेस्ट में एक महान मोंगिया और सेयद किर्वानी जैसे नाम आते हैं पंत ने इस माच में अब तक तीन कैच पकड़े हैं उन्हाने पहले दक्षिन आफ्रे की कप्तान डीन एलगर टेंबा बावुमा और उसके बाद वियान मुल्डर का विकेट के पीछे कैच लपका था साउथ आफ्रिका के विकेट कीपर कुइंटन डी कॉक इस लिस्ट में सबसे आ गया हुन्होंने 22 टेस्ट में विकेटों के पीछे 100 विकेट लेने का काम किया था और इस उपलम्थी को हासल की थी कल हमारे दोवारा पूछे कैस सवाल का जवाब आप में से बहुत सारी यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था उसके लिए आपका बहुत भगत धन्यवाद आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है रोशन कुमार, नुन्नु कुमार, प्रिया यादफ, प्रवीन कुमार, नीलम कुमारी, निरंजन कुमार, ई-र राजिश्वर रोय, मनीश कुमार, गजींदर सिंग, शैलिंदर विश्वास, एमदी र क्या बिहार सरकार की नल जल योजना सफल हो पाई है या नहीं, अपने जवबाब में कॉमेंट करके ज़रूर बिताएं, इसके साथ ही आजश के लिए बस इतना ही, बिहार की बड़ी खबरों से अबडेट ढहने के लिए हमारी योट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें, और बेल आइकों दबाना ना भूले, धन्यवाद.